इस सामान्य चीज़ की सहायता से आप अपने नींबू के पौधे को फूलों से फलों से भर सकते हैं। नींबू के जिस पौधे पे कभी फूल नहीं आया है या फूल फल बनने से पहले ही गिर जाता है, उसके लिए आप प्याज की सहायता से एक ऐसा घरेलू fertilizer बना सकते हैं जिससे आपके नींबू के पौधे पे फूल आने लगेंगे और फूल फल में भी कन्वर्ट होंगे। ये वीडियो विशेषकर उन लोगों के लिए है जिनके नींबू पे कभी फूल आया ही नहीं। हाँ, उनकी उम्र हो गई है, पाँच वर्ष का पौधा है, छः वर्ष का पौधा है, फूल आता नहीं है या फूल आते ही गिर जाता है, तो इस वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। मैं आपके लिए एक ऐसी चीज़ लेके आया हूँ जिसका यूज़ करने के बाद आपके नींबू के पौधे पे बहुत अच्छी जो है फ्रूटिंग होने लगेगी। तो सबसे पहले आपके नींबू के पौधे में अगर नमी है तो दो तीन दिन उसमें पानी बंद कर दीजिए, जिससे आपका नींबू का जो पौधा है, जो मिट्टी है, वो ड्राई हो जाए। अगर ज़मीन पे पौधा लगा है तो वहाँ भी आपको पानी बंद कर देना है। इसके बाद एक खुरपी या कोई टूल लीजिए और जिस गमले में आपका नींबू का पौधा लगा है, जैसे वो बारह इंच का गमला है यहाँ पर, आपका अगर बारह इंच का या उससे बड़ा गमला है तो आपको उसकी एक गहरी गुड़ाई करनी है तीन से चार इंच की। अगर मैं बात करूँ तो पच्चीस प्रतिशत मिट्टी आपको जो है खोद देनी है और जो मिट्टी हम खोद रहे हैं उसे हम फेंकेंगे नहीं, उसे इकट्ठा कर लेंगे क्योंकि आगे हम इसे काम में लेंगे। तो यहाँ पर जो सबसे बड़ी ध्यान रखने वाली बात यह है कि गमले में रूट बॉल बन जाता है, जड़ें इकट्ठी हो जाती हैं, जिससे पौधे का विकास रुक जाता है और पौधा फ्रूटिंग बंद कर देता है। हमें बस यही करना है कि गमले में जो भी रूट बॉल है, जड़ों का जो गुच्छा बन गया है, उसे कट करना है बड़ी सावधानी से। यहाँ पौधा हिलना भी नहीं चाहिए, वरना अभी गर्मी पड़ रही है, सूख जाएगा। तो जो मिट्टी हम उसे निकालते रहेंगे। कुछ इस तरीके से आपको लगभग बीस पच्चीस प्रतिशत भाग गमले का जो है खाली कर लेना है। अगर ज़मीन पे पौधा लगा है तो वहाँ भी आप एक गहरा गड्ढा करेंगे और मिट्टी को एक साइड में जो है इकट्ठा कर लेंगे। इसी बीच आप क्या करेंगे कि आपको चाहिए एक प्याज, बड़ी सी प्याज, लगभग पचास से सौ ग्राम वेट की। आप चाहे तो दो प्याज ले सकते हैं। प्याज के अंदर नेचुरल सल्फ़र होता है। सल्फ़र पौधों में एक तो फंगल इन्फेक्शन रोकता है, रूट सड़ती नहीं है, साथ ही साथ फूलों को इंक्रीज करता है, फूल बढ़ाता है पौधे पर। तो हमें एक प्याज लेनी है और एक प्लास्टिक का बर्तन लेना है, मिट्टी का बर्तन आप ले सकते हैं, धातु का कोई बर्तन आप यूज नहीं करेंगे इसमें। इसके बाद चाकू की सहायता से प्याज के आप जितने छोटे टुकड़े कर सकें उतने छोटे छोटे पीसेस आपको प्याज के कर लेने हैं। तो यहाँ पर मैंने जो प्याज ली है वो नासिक प्याज है, आप चाहें तो देसी वैरायटी की प्याज ले सकते हैं, वो और बेहतर होगी। और प्याज के छोटे-छोटे मैं पीस कर, कर ले रहा हूँ यहाँ पर।
तो ये जो प्याज का हम fertilizer बनाएंगे, एज ए पेस्टिसाइड भी काम करेगा, फंगी साइड भी काम करेगा और आपके पौधे पे फूल भी आएंगे, फल भी आएंगे। जो पीस हैं उन्हें मैं अलग अलग किए लेता हूँ, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा जो सल्फ़र है या जो अन्य पोषक तत्व हैं वो हमें मिल सकें। इसके बाद इसमें लगभग आधा एक लीटर पानी हम मिक्स कर देंगे। अब ये जो मैं चीज़ मिलाने वाला हूँ ये उन लोगों के लिए है जिनके नींबू पे कभी फूल आया ही नहीं है। तो ये केमिकल fertilizer है डीएपी, डाई अमोनियम फॉस्फेट। ये आपको बाज़ार में डाई के नाम से या डीएपी के नाम से मिल जाएगा। दस पंद्रह दाने आपको उसी पानी में जिसमें आपने प्याज डाली है उसी में आप मिक्स कर लीजिए, कर लेंगे और इसे अच्छे तरीके से हिलाकर घोल लेंगे। इसके बाद अभी आपको करना यह है कि जिस गमले में आपका नींबू का पौधा लगा है, एक पेचकस या नुकीली छड़ लेंगे और ऐसे होल बनाएंगे। अब ये होल हम इसलिए बना रहे हैं कि गमले में काफ़ी दिनों से मिट्टी डंप हो जाती है, मिट्टी जाम हो जाती है और कोई भी चीज़ जो ऊपर से हम देते हैं वो नीचे पौधे की जड़ों के पास तक नहीं पहुंच पाती है। तो यहाँ पर हम ये बाईपास कर रहे हैं। बाईपास सर्जरी देखिए ना, कुछ वैसा ही यहाँ पर हम कर रहे हैं। नींबू के जड़ों के पास तक हम अपना fertilizer पहुंचाने की एक जुगाड़ कर रहे हैं। इसके बाद जो हमने प्याज और डाई मिलाकर जो fertilizer बनाया है वो एक लीटर पानी हम अपने नींबू वाले गमले में दे देंगे। इस तरीके से कुछ जैसा मैं कर रहा हूँ वैसा ही देखिए। और अभी काम ख़त्म नहीं हुआ है। अब आपको लगभग 200 से 250 ग्राम वर्मी कंपोस्ट या कंपोस्ट लेना है और ये जो प्याज बची थी इसमें पानी डाल के अभी रख दीजिए। इसी बीच ये खाद जो हमने लिया है ये फुली डिकम्पोस्ट आपको लेना है। आप गोबर खाद भी ले सकते हैं। और जैसे मैं फिलिंग कर रहा हूँ ना, मिट्टी की जगह हम यहाँ पर गोबर खाद की फिलिंग कर रहे हैं। 200 से 250 ग्राम मैंने यहाँ पर खाद डाली। इसके बाद ऊपर से कवर करने के लिए जो हमने सॉइल निकाली थी शुरू में, ध्यान ध्यान है ना आपको, वो सॉइल ही हम यहाँ डालेंगे। इससे दो फ़ायदे हैं। पहला तो पानी जब हम देंगे तो हमारी जो है खाद बिखरेगी नहीं। इसके अलावा जो खाद है उसमें नमी रहेगी, जिससे जो उसमें जो हमारे जीवाणु हैं वो अपनी कार्य क्षमता को बरकरार रख पाएंगे। इसके बाद जो हमने प्याज बचा के रखी थी उसमें पानी डाला था इस तरीके से, और यही पानी हम दोबारा से मिट्टी के ऊपर हम देंगे। आप इसमें कुछ फ्रेश वाटर भी मिलाएंगे। तो ये पूरी प्रक्रिया आपको वर्ष में, सीजन में एक बार करनी है। आप अभी कर सकते हैं अगर फूल नहीं आए हैं, वरना आप बारिश से पहले से करेंगे। इसके बाद देखिए आपके नींबू पे फूल और फल दोनों आने लगेंगे।